स्वागत है आप सबका मेरा चैनल you crypto, crypto की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। तो दोस्तों आज बात करेंगे दो टॉपिक पर। एक तो omega network है, उसमें बहुत बड़ा अपडेट आया है, उस पर डिटेल में चर्चा करेंगे आज। और CoreDao पे थोड़ा सा छोटा सा पंप दिखा है, तो वो पंप भी हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है, तो उस पर भी चर्चा करेंगे आज। ओमेगा में बहुत अच्छा अपडेट आया है, तो उस पर सब कुछ दिया है उन्होंने, ठीक है। तभी CoreDao के बारे में बात करते हैं, और जो लोग पहली बार चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। ये कल रात को आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर 2.80 डॉलर पे एक पंप आया था, यहाँ पर थोड़ी देर सेटल हुआ 2.9 पर और डायरेक्ट 3.20 तक चला गया था। और 3.20 तक चला जाने के बाद वापस डिप जो किया वो 297 तक आया है। तो ये ऊपर आके सेटल हुआ है, 2.97 पे सेटल हुआ है, बहुत देर से इसी के अराउंड हवरिंग हो रहा है। तो ये बहुत बढ़िया बात होती है हमारे लिए, तो समझने के लिए कि अभी ये यहाँ पर सेटल हुआ है। तो अभी फ़िलहाल ये जो डिप्स राइज होते हैं, हाँ, 10% 15%, अभी रेट कम है इसलिए हमें कुछ नहीं लग रहा है, लेकिन जब रेट टेन डॉलर्स या ट्वेंटी डॉलर्स होगा, हंड्रेड डॉलर्स होगा, जब ये राइज होंगे 10% तो वो बहुत बड़ा पंप नज़र आता है। तो अच्छी बात है कि प्रॉपर ट्रेडिंग चालू है इसमें CoreDao में, ये ज़रूर हमको बहुत सारे पैसे देकर जाने वाला ऐप है। तो चलते हैं अभी ओमेगा की तरफ। जो लोग ओमेगा में नहीं ज्वाइन किए हैं अब तुरंत ज्वाइन कर लो, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ आई। इतने देर तक मैं कुछ इतना कॉन्फिडेंट नहीं था, लेकिन अभी बहुत कॉन्फिडेंट हूँ ओमेगा के बारे में। तो अब देखो ये पर कहाँ क्या आ गया उनका, open sale of seed IFO. IFO क्या है सब कुछ समझा देता हूँ। फरवरी 22 से चालू हो रहा है ये, मार्च 22 तक चलने वाला है, मतलब एक महीने तक चलने वाला है ये, ठीक है। तो और रेट क्या निकला है देखो, सेलिंग प्राइस 0.11, बहुत अच्छी प्राइस है। अगर आईएफओ में 0.11 होता है तो इसकी लिस्टिंग बहुत अच्छी होगी, मतलब मिनिमम वन डॉलर तो लिस्टिंग हो ही जाती है, 1.1, 1.20 इतनी भी हो जाएगी। 10% तो जितना होता है उसके लिए। अभी ये पैसे कहाँ यूज़ करेंगे क्या नहीं करेंगे इसके बारे में सब डिटेल बता देता हूँ। और कितना अच्छा है देखो ना, इन्होंने पूरा उनका एड्रेस वगैरह सब कुछ दे दिया। कल मैंने जैसे वीडियो बनाया था के, के जेड एन, कुछ था उसका अता पता कुछ भी नहीं, लापता ऐप था वो। लेकिन इसका देखो यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर पूरा एड्रेस मिल जाएगा उनका, कहाँ पर है क्या नहीं है, एड्रेस पूरा एकदम डिटेल में दे चुका। आप क्लियर करेंगे तो फोटो के साथ उन्होंने हर चीज़ हमें दे रखी है। तो अब न्यूज़ वे में क्या न्यूज़ है इसकी, उसके बारे में देखते हैं हम। Omega network to open pre sale of seed IFO to support project cost. तो प्रोजेक्ट का कॉस्ट जो है, उनको जो खर्चा आ रहा है उसके लिए उन लोगों ने आईएफओ रखा है, ठीक है। तो देखो Omega network new crypto currency announce it would start selling initial farming offering IFO to raise funds to expenses and the worth is 0.11 dollars.
तो समझ गए, ये देखो उन्होंने लिखा है, तो ये सब पैसा, अभी देखो CoreDAO ने तो हमसे पैसा नहीं लिया, उनके पास लिक्विडिटी थी, उनके पास पैसा था, ठीक है, लेकिन हर प्रोजेक्ट के पास पैसा नहीं होता, वो इसी तरह से पैसा जमा करते हैं, जनरेट करते हैं। तो अब ये सब हाइप बन रही है, सब है, पैसे कर रहे हैं, ये लोग इकट्ठा कर रहे हैं। अगर 0.11 से कोई खरीदता है तो जाहिर सी बात है उससे ज़्यादा ही लिस्टिंग होगी, क्योंकि उसको उन, उनसे ज़्यादा प्राइस देना ही पड़ेगा। तो ये सब चीज़ है, यहाँ पर बहुत सारा चीज़ दिया है उन्होंने न्यूज़ में, कहाँ पर लिस्टिंग हुआ क्या नहीं, और देखो आप पूरा डिटेल है उनका, हर चीज़ डिटेल है उनका, पूरा रोड मैप पूरा क्लियर है। देखो यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है, वेब थ्री क्वार्टर में आएगा, आईएफओ मार्च में है, प्राइवेट सेल अप्रैल 2023 में, TGA token generating event मई 23 में है, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज लिस्टिंग जून 23 में है, सेंट्रलाइज एक्सचेंज लिस्टिंग जुलाई 23 में है, KYC fourth quarter of 2023, fourth quarter मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर में केवाईसी भी हो जाएगी, और मेन नेट फर्स्ट क्वार्टर में आ रहा है। हर चीज आप देखेंगे तो हर जगह पे आपको सब कुछ सही मिलेगा। ये उनका वेबसाइट का पेज है, वेबसाइट के पेज पर आप जाते हो तो आपको दिख जाएगा उनके पार्टनर्स कौन-कौन है। तीनों जगह पे अवेलेबल है, गूगल प्ले स्टोर, एंड्रॉयड और ऐप स्टोर में आप डाउनलोड कर सकते हो। इसके रेफरल लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। ये इनके पार्टनर्स देखो, multi coin, C M S, Binance lab, भी इतने बड़े-बड़े पार्टनर्स है, इनके साथ ये लॉन्च होता है। तो हर चीज़ परफेक्ट होनी जायज़ है ना दोस्तों, होगा, हर चीज़ परफेक्ट होगा उनका। तो सब जो ज्वाइन कर लो इसमें, बहुत बढ़िया है। फिलहाल रेट कम हो चुका है 0.082832। तो अभी देखो आज भी आप ज्वाइन करते हो तो एक साल का टाइम है आपके पास, कितना, एक साल का टाइम है आपके पास। तो एक साल में आप लगभग लगभग इसी स्पीड से अगर करते हो तो 1000 कॉइन्स जमा कर पाओगे, 100%, 1000 कॉइन्स आपके पास हो जाएगी। 1000 कॉइन्स अगर एक डॉलर से लिस्टिंग होती है, दस डॉलर चले जाते हैं, तो आपके पास दस हज़ार डॉलर्स होगी, दस हज़ार यूएसडीटी एक साल में। और आपको करना क्या है, सिर्फ 24 घंटे में एक बार आना है और स्टार्ट माइनिंग दबाना है, और तो कुछ करना ही नहीं है दोस्तों इसमें, बराबर ना। तो अब यहाँ पर व्हाइट पेपर भी, भी जाते हैं तो बहुत बढ़िया व्हाइट पेपर है, हर चीज़ उन्होंने डिटेल में दे रखी है। व्हाइट पेपर में भी कोई भी नहीं है। कल का के जेड एन में देखा कुछ भी नहीं था, व्हाइट पेपर में हर चीज़ है। टोकन इकोनॉमिक्स आपको दिख मिल जाएगा पढ़ने को, केवाईसी के बारे में है, कोर टीम के बारे में, मतलब व्हाइट पेपर में हमें जो पढ़ने को चाहिए, मतलब उनके डिटेल्स चाहिए, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उनका रोड मैप चाहिए, हमें जो चीज़ चाहिए होती है वो हर चीज़ आपको इनके व्हाइट पेपर में दिखने को मिलेगी। देखो ये वाला स्टार्ट जब हुआ था थ्री पॉइंट वन मिल रहे थे पर आवर को, और अब रेट इतना कम हो गया। तो ये चीज़ भी उन्होंने वाइट पेपर में लिख रखी है। केवाईसी के बारे में सब डिटेल्स है। उनका जो ओनर है James Brown is the founder owner and CEO of Omega Network, तो उसका नाम भी डिक्लेयर किया है, उनका पता का है वो बता दिया है, मेन आदमी कौन है उसके बारे में हर चीज़ बता दिया है। तो वाइट पेपर भी एकदम परफेक्ट है। यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन देखो, टीजीए कब है, सिड में कितने कॉइन्स जाने वाले हैं, हमें कितने मिलने वाले हैं, हर चीज़ परफेक्टली यहाँ पर लिखा हुआ है। अभी ये भी देख सकते हो आप, उनका ये पूरा रोड मैप है जो अभी मैंने पढ़ा था। देखो ये वाइट पेपर में भी सेम है, कुछ भी। जून में लिस्टिंग हो रही है डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पे, जुलाई में लिस्टिंग हो रही है सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे, अनलॉकिंग ऑफ कॉइन्स दिसंबर 2023। तो मेरा यही कहना है दोस्तों कि सिर्फ एक साल है हमारे, हमारे पास और बहुत बढ़िया ऐप हमारे हाथ में है। तो बहुत जल्दी आपको पता चल रहा है, जो लोग इसमें ज्वाइन नहीं किए वो लोग अभी ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो खत्म होते ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और जो लोग पहले से ज्वाइन है, रेगुलरली माइनिंग करना, अलार्म लगा देना, हाँ दोस्तों, और रोज के रोज माइनिंग करना, इस माइनिंग को मिस नहीं करना है हमें, चाहे कुछ भी हो जाए, माइनिंग को मिस नहीं करना है। बहुत बढ़िया ऐप है ये। ओके फ्रेंड्स, तो अब CoreDAO की कोई नई अपडेट आती है तो कल या परसों फिर वीडियो के साथ आ जाऊंगा। CoreDAO में बने रहिए, नया प्रोजेक्ट आ रहे हैं, इसमें नए AIRDROPS आ रहे हैं, सतोशी प्लस ऐप आ जाएगा, तो उसके बाद इसके ऊपर डिटेल्स में चर्चा करेंगे हम। CoreDAO लाइफ बदलने वाली है। फिलहाल स्टेकिंग पर कॉइन्स लगा दो और आपको कुछ नहीं करना, स्टेकिंग पे कॉइन लगा दो और भूल जाओ। ये साल भर में छः महीने में पक्का आपको गारंटेड लखपति बना देगा। तो यहीं पर विदा लेता हूँ। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना, ताकि ऐसे ही अच्छी अच्छी अपडेट्स, बेस्ट अपडेट्स जो भी निकल के आएगी उसके साथ मैं आपके सामने आता रहूँगा। अगर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप या फिर आपको मेरा ट्विटर हैंडल भी ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Okay, bye bye friends.